चार नंबर हमारा था साउथ ईस्ट, चार नंबर होने के ये यह दिशा स्वास्थ्य और नंबर होने से ऐसा व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा होता है, पावर एंड कॉन्फिडेंस आता है, फेमस हो जाता है, किसी भी फील्ड में नाम व यश अधिक मिलता है, अपनी मर्जी का मालिक, दबंग, सनकी, धैर्यवान, ईमानदार, कानून का पालन करने वाला होता है, जीवन में आश्चर्यजनक प्रगति करता है। अगर किसी के पास चार नंबर नहीं है, साउथ वेस्ट खराब हो गया, लाइफ स्टाइल ठीक नहीं होगा, पति पत्नी के सुख में कमी आएगी, शयन सुख में कमी आएगी, बैंक में पैसा नहीं होगा, सेविंग नहीं कर पाएगा, वुड एलिमेंट खराब हो जाएगा, पति पत्नी के सुख में बाधा आएगी, शोक श्रृंगार में कमी आएगी, प्रजन बच्चे पैदा करने की शक्ति में भी कमी आएगी, आलसी होगा, व्यापार नहीं कर पाएगा, नौकरी करेगा। अब आपके Miss होने पे क्या होगा? आपका लाइफ स्टाइल ठीक नहीं होगा, दाम्पत्य सुख में कमी रहेगी, शयन सुख में कमी रहेगी, बैंक में धन इकट्ठा नहीं हो पाता, पति या पत्नी को सुख में बाधा आती है, शोक श्रृंगार में कमी आती है। अब इसके Miss होने से क्या क्या बीमारी होती है, क्या कभी कंपेरिजन करा? शारीरिक कमजोरी की संभावना रहती है, पेट की समस्याएं रहती हैं, आंतों की समस्याएं हो जाती हैं, शारीरिक दर्द होता है, सिर दर्द होता है, गर्दन दर्द होता है, पीठ का दर्द होता है, आदि रोग की संभावना रहती है, मधुमेह होती है, हर्निया होती है, गर्भाशय होती है, रोग आदि कष्ट हो जाती है। अब इसे हम ठीक करने के हमारे पास क्या उपाय हैं? इस दिशा में हरे रंग का इस्तेमाल करें, मांस मछली का सेवन से बचें, रुद्राक्ष पहने, तुलसी माला कंठी पहने, प्रतिदिन सूर्य नमस्कार करें, माचिस की डिब्बी या माचिस की तिल्ली जेब में रखें। दो नंबर, दो नंबर क्या है? हम चंद्रमा बोलते हैं। साउथ वेस्ट चंचल स्वभाव होता है, ऐसा व्यक्ति चंचल स्वभाव का होता है, कल्पनाशील होता है, कला प्रेमी होता है, बुद्धिमान होता है, काफी चतुर होता है, कल्पनाशील होता है, संकोची स्वभाव का होता है, शर्मीला कोमल स्वभाव होता है। हाँ, ये पितरों का स्थान भी होता है। दो नंबर पितरों का स्थान भी है। कई लोग कहते हैं कि पितृ के बारे में बताओ गुरुजी, तो अगर आपकी kundali में दो नंबर Miss है तो कहीं ना कहीं आप पितरों से पीड़ित हैं। पितृ क्या है? आपके द्वारा जिस रिश्ते को परेशान किया गया है वो रिश्ता आपसे फल बदला लेने के लिए आ रहा है।
बस कार्मिक नंबरों को आप ढंग से ध्यान दे लो। अगर कार्मिक नंबर नहीं है तो कोई पितृ दोष नहीं है। अगर दो नंबर आपका Miss हो रहा है तो पितृदोष हो सकता है, और जो आपके ग्रिड में नंबर Miss है उसका पितृदोष हो सकता है। Miss होने पे क्या क्या होती है? दुर्घटना व अन्य प्रकार की घटनाओं का भय रहता है। बेकार के कार्यों में समय की बर्बादी होती है। आत्मविश्वास की कमी होती है। स्किल स्टेबिलिटी में कमी रहती है। झूठ बोलना इनका स्वभाव होता है। लापरवाह कठिन स्वभाव, पत्नी से तर्क रहता है। पति पत्नी दोनों का सेहत खराब। अब इनकी बीमारी बता दी मैंने आपको, इनके उपाय बता दी। घर से हरियाली हटाएं, हरे रंग का ब्रेसलेट पहने, भगवान शिव की पूजा करें, सूर्य नमस्कार करें, क्रिस्टल का प्रयोग करें। साउथ वेस्ट किनारा खाली नहीं रखना चाहिए, साउथ दिशा में सिर करके नहीं सोना चाहिए। आठ नंबर, अगर नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्व, ईशान कोण, आठ नंबर। वास्तु दोष क्या है? नॉर्थ ईस्ट दिशा आठ नंबर होने से अगर किसी के पास आठ नंबर है, shani है, तो जीवन में सुख शांति रहती है। ये अंदर से काफी भावुक व दयालु होते हैं। बताया मैंने, इनके अंदर त्याग की भावना अधिक रहती है। नाम यश व कीर्ति मिलती है। इनको सफलता देर से लेकिन मिलती जरूर है। यात्रा करना पसंद होता है। लेजी कंजूस प्रवृत्ति के होते हैं। अगर Miss है तो क्या होगा? ज्ञान की कमी, आठ नंबर नहीं है, ज्ञान की कमी, पूजा पाठ में कमी, मेहनत की कमी, संतान के सुख में कमी रहती है, कॉन्फिडेंस की कमी रहती है, संचित धन की कमी रहती है, विवाह में देरी आ सकती है, भारी खर्चा व मानसिक अशांति रहती है, मेहनत नहीं कर, करता, आलसी प्रवृत्ति का, नशे का भी आदि हो जाता। अब इसके उपाय क्या क्या हैं, बीमारियां कौन कौन सी? साइनस नजला की बीमारी होती है, वसा जन्य रोग, लीवर, शुगर, तिल्ली आदि होने की संभावना रहती है। डिप्रेशन व काइंडली बीमारी देता है, मूर्छा अनिद्रा होती है, उदार विकार, कान में रोग, कब्ज आदि कष्ट हो जाते हैं। बुढ़ापे में गठिया और जोड़ों से संबंधित परेशानियों की संभावना है। बालों का झड़ना, सिर दर्द, लकवा, पुराने रोग, अस्थमा के दौर आदि।
आठ नंबर Miss होने के उपाय। ईशान कोण में दोष होने पे गुरु यंत्र स्थापित करें, धार्मिक पुस्तकों का दान करें, नॉन वेज ना खाएं, शिव उपासना करें, रुद्राक्ष धारण करें, नॉर्थ इस दिशा में हरे रंग का बल्ब, झरने का चित्र लगाएं, नॉर्थ इस दिशा में मंदिर बनवाएं, अपना वह अपना काम खुद करने की आदत डालें, मतलब मेहनत करें, इसका मतलब ये है अपना काम खुद। अब मैं आपको बताता हूं आठ नंबर। अगर किसी की वास्तु दोष नॉर्थ वेस्ट छह नंबर होने से, अगर किसी के पास छह नंबर है तो उसको क्या फायदा मिलेगा, और छह नंबर नहीं है तो क्या फायदा मिलेगा या नुकसान होगा, उसकी क्या बीमारियां होंगी और क्या बीमारियों के उपाय हैं। छह नंबर होने से ऐसे व्यक्ति को यश मिलता है, पारिवारिक जीवन सुख, देश का भ्रमण करता है, राज सम्मान की प्राप्ति होती है, विद्वान, कीर्तिवान, वैभवशाली वह सम्मानित होता है, अनेक मित्र होते हैं, लग्जरी का शौक होता है, सजावट का शौक होता है, ठीक है, अधिकता रहती है, संतान का सहयोग, परिवार का सहयोग मिलेगा। नॉर्थ वेस्ट छह नंबर Miss होने से माता से संबंध ठीक नहीं रहते, मानसिक परेशानियां बनी रहती हैं, भारी खर्चा व तनाव बना रहता है, क्रोध स्वभाव रहता है, गैर जिम्मेदार होता है, दोस्त और समर्थकों की कमी रहती है, पति पत्नी के सुख में कमी रहती है, बैंक लोन पास नहीं होता, ईर्ष्यालु स्वभाव, झूठी शान दिखाने वाला होता है। अब देखिए नॉर्थ वेस्ट छह नंबर Miss होने पर बीमारियां, सर्दी खांसी की बीमारी का सामना करना, शारीरिक संबंध समस्याएं होती हैं, गुप्त रोग, शुगर, पेट में गैस, चर्म रोग, छाती में जलन, दिमाग के रोग की संभावना रहती है, अनिद्रा, दमा, श्वास रोग में गल ग्रस्त रहता है, कफ, मूत्र रोग, मानसिक भ्रम संबंधी रोग की संभावना रहती है, पित्ता पित्तक्षय, पित्त की थैली की पथरी, निमोनिया आदि रोग होते हैं, गले और गुर्दों से संबंधित रोग होते हैं, महिलाओं के रक्त संबंधी बीमारियां होती हैं और स्तन संबंधी बीमारियां। बीमारियों के उपाय, मेडिटेशन, व्यायाम करें, चंद्र यंत्र स्थापित करें, शिव आराधना करें, गंगा स्नान करें, चांदी, चावल व दूध का दान करें, माँ दुर्गा या परिवार के देवताओं की पूजा करें, मांसाहारी भोजन, तेज मसालेदार भोजन का सेवन से बचें, अपने हाथ से गोल्डन चैन की एक घड़ी पहनें।